हेलो, टेक्निकल एनालिसिस शायद स्टॉक मार्केट का सबसे एक्साइटिंग सब्जेक्ट। वेल, इस क्लास में, इस पहले क्लास में मैं आप लोगों को ट्रेडिंग व्यू और कैंडलस्टिक बताने वाला हूं, मगर कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं जिसके कारण आपके टेक्निकल एनालिसिस से रिलेटेड जितने भी कंफ्यूजन होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे और आगे आने वाले क्लासेस के लिए आप पूरे मोटिवेशन के साथ इस सब्जेक्ट को सीखने के लिए लग जाएंगे या पूरी वास्तविकता जानने के बाद इसे कंप्लीटली छोड़ देंगे और जो दूसरा साइंस है फंडामेंटल एनालिसिस का उसे यूज करेंगे अपना पोर्टफोलियो बनाने के लिए या इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो उन पांच बातों को समझाने के लिए मैं कुछ एनालॉजी करना चाहूँगा, कुछ एनालॉजी देना चाहूँगा, कुछ रेफरेंशियल एग्जाम्पल देना चाहूँगा जो अभी मैं एक एक करके दिखाऊंगा आपको। मगर सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ टेक्निकल एनालिसिस से रिलेटेड जो सॉफ्टवेयर हम लोग सीखेंगे, जिस पे आने वाली सारी क्लासेस आपको दिखाई जाएंगी, बताई जाएंगी प्रैक्टिकली, वो सॉफ्टवेयर। तो वो सॉफ्टवेयर है ये ट्रेडिंग व्यू, और ये तो सॉफ्टवेयर है जो आपको सारा डेटा मार्केट का लाकर आपके लिए थ्रो करता है ताकि आप इससे रिलेटेड पैटर्न्स बना सकें, देख सकें, जो भी इंस्ट्रूमेंट्स आप देखना चाहते हैं जिसके ऊपर आपको डिसीजन लेना है उसे यहाँ पे आप ड्रॉ कर सकें। लेकिन किस फॉर्मेट में ड्रॉ करेंगे, उस फॉर्मेट का एक नाम है। ऐसे बहुत सारे फॉर्मेट हैं, मगर जो फॉर्मेट हम लोग शुरू में सारे क्लासेस में यूज करने वाले हैं वो होगा कैंडलस्टिक। तो ये अगर मैं जूम करूं और आपको ये दिखे, एक इस स्पेसिफिक पोर्शन को सिर्फ देखिए आप, इसे ही कैंडलस्टिक कहते हैं। ये कैंडलस्टिक है क्या और कितना इंपॉर्टेंट है, क्या सारी इंफॉर्मेशन ये प्रोवाइड करता है, ये सारी चीज़ें मैं इस क्लास में आपको समझाऊंगा। लेकिन सबसे पहले टेक्निकल एनालिसिस को थोड़ा सा समझते हैं, इस साइंस को समझते हैं कि आखिर ये है क्यों, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं है कि टेक्निकल एनालिसिस का बेस क्या है। क्या ये सिर्फ इन्वेस्टर्स के लिए है, क्या सिर्फ ये ट्रेडर के लिए है, क्या सिर्फ ये इंट्राडे के लोगों के लिए है, क्या ये प्राइस एक्शन वालों के लिए है, अगर प्राइस एक्शन वालों के लिए है तो बाकियों से ये डिफरेंट कैसे है। तो ये सारी चीज़ें समझने के लिए आपको कुछ कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो सबसे पहले समझनी पड़ेगी। अब मैं आपसे एक एग्जाम्पल, एक क्वेश्चन है जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। मान लीजिए आपका एक दोस्त है जो किसी ऐसी जगह पे काम करता है, कैसी जगह पे, मतलब एक होता है F I I desk, foreign institutional equity desk, या आप बोल सकते हो इंस्टीट्यूशनल इक्विटी में काम करता है वो, मतलब बहुत बड़े-बड़े ऑर्डर एग्जीक्यूट कराता है। आप और मैं बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख रुपए का प्रॉबेबली रिलायंस का शेयर खरीदते हैं। वो जिन क्लाइंट्स को लेके आते हैं वो क्लाइंट शायद हज़ार करोड़, दो हज़ार करोड़ का रिलायंस का शेयर खरीदते हैं। अब मान लीजिए आपका ये दोस्त आपसे बताता है फ़ोन करके कि मैं आज एक मेरा एफआईआई है, यूएस में बैठता है, पेंशन फंड चलाता है और उसे मैं 2000 करोड़ का रिलायंस का शेयर खरीदवाने वाला हूं। आप क्या करेंगे? आप बोलेंगे वाह, अगर मेरा ये दोस्त जो आईआईटी में पढ़ा, आईआईएम में पढ़ा, आज जाकर के एक इन्वेस्टमेंट बैंक में बैठा हुआ है, कल 2000 करोड़ का ऑर्डर एग्जीक्यूट कराने वाला है, तो जरूर ही ये सुझाव सही ही होगा। मतलब अगर वो रिलायंस में खरीद सकते हैं तो मैं भी खरीद सकता हूं। आप क्या, आपकी जो नेचुरल इंस्टिंक्ट होगी वो क्या होगी? रिलायंस खरीद लो, राइट। लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि ना तो आपका ये दोस्त आपसे इंफॉर्मेशन शेयर करेगा, उसकी तुरंत जॉब चली जाएगी। इसे इनसाइडर इंफॉर्मेशन बोलते हैं। इनसाइडर ट्रेडिंग में यूएस में तो जेल होती है, इंडिया में कम से कम वो व्यक्ति का जॉब तो जाएगा ही, राइट। सो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ये इनसाइडर ट्रेडिंग है, मगर डेटा तो है इसमें। डेटा किस चीज़ का है? एक बहुत बड़े वॉल्यूम का। अब मैं अगर आपको ये बोलूँ कि चलिए इनसाइडर ट्रेडिंग के थ्रू नहीं, मगर कोई एक ऐसा साइंस है जिसे आप समझें और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन फॉर्म में देखें कि कहाँ पे मुझे ये वॉल्यूम दिख रहा है, कौन से टाइम फ्रेम में ये वॉल्यूम दिख रहा है और उस समय क्या मैक्सिमम लोग बाई कर रहे थे या सेल कर रहे थे। ये इंफॉर्मेशन अगर आपको पता चल जाए तो उसका भी शायद आप उपयोग कर पाएंगे। वेल, जब हम टेक्निकल एनालिसिस की बात करते हैं तो सिर्फ प्राइस नहीं आता है। आप जो चार्ट्स मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे, सर्टेनली वो एक स्टॉक का चार्ट था, मगर सिर्फ चार्ट का गेम नहीं है ये, ये गेम वॉल्यूम का भी है। तो आपको टेक्निकल एनालिसिस इसलिए भी आप करते हो ताकि आप प्राइस को वॉल्यूम के साथ देख सको और कुछ डिसीजन ले सको। कैसे आप वो डिसीजन लोगे ये आने वाले मॉड्यूल्स में हम लोग पढ़ेंगे, आने वाले क्लासेस में पढ़ेंगे। मगर शायद आपके लिए एग्जाम्पल सही होगा कि किस तरीके से कुछ ऐसी क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन जो सेंस करती हैं उनके बल पे आप कुछ डिसीजन ले सकते हो, और टेक्निकल एनालिसिस में वो इंफॉर्मेशन को कहीं ना कहीं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन फॉर्म में डाला जा सकता है। अब मैं आपको एक दूसरी एनालॉजी देता हूं। अब मान लीजिए आप रिलायंस के शेयर की बात करते हैं, आपने पिछले 5-6 महीने में क्या देखा, या चलिए 6 हफ्तों में क्या देखा कि रिलायंस 1500 रुपये आता है नीचे और लोग बाई करना शुरू कर देते हैं, और जैसे ही 1600 जाता है, 1600 के ऊपर ये जा नहीं पा रहा है, लोग सेल कर देते हैं। अब मान लिया जाए आपको इन्वेस्टमेंट के हिसाब से ही रिलायंस खरीदना था, 1600 या 1700 मान लेते हैं एग्जाम्पल को, 10% का एग्जाम्पल लेकर के चलते हैं, तो 1500 और 1650, 1650 पे फ्रीज करते हैं। तो मान लीजिए 1650 जाता है, 1650 जाता है और वहां से नीचे आ जाता है, और ऐसा 4 बार हो चुका है। अब आपने अपना पोर्टफोलियो बनाना है जिसमें आपको रिलायंस के शेयर्स खरीदने हैं। मैं ट्रेडिंग की बात ही नहीं कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि टेक्निकल एनालिसिस सिर्फ ट्रेडर करते हैं, ऐसा नहीं है। मैं आपको ये जो एनालॉजी देने वाला हूँ इसमें इन्वेस्टिंग का एंगल लाने वाला हूँ। तो आप 1650 पे देखते हो कि ये नीचे आ जाता है। अब जब आपने पोर्टफोलियो बनाने का सोचा और आपको लगा कि आपको रिलायंस खरीदना चाहिए क्योंकि ये एक अच्छी कंपनी है, आप लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना चाहते हो, लेकिन आप कोई जल्दबाजी में भी नहीं हो, एक सेंसिबल डिसीजन लेना चाहते हो, फंडामेंटल एनालिसिस कर लिया है आपने, अब आप थोड़ा सा कुछ एडेड साइंस भी इसमें डालना चाहते हो और किसी ने आपको बताया कि यार थोड़ा टेक्निकल भी देख ले, थोड़ा चार्ट पैटर्न भी समझ ले, तो आपने क्या देखा, किसी ने आपको बेसिक बेसिक ज्ञान दिया और आपने देखा ओके 1500 पे बार बार ये आता है और उससे नीचे नहीं जाता और 1650 पे जाने के बाद ये वापस आ जाता है। अब मान लीजिए उस समय स्टॉक साढ़े सोलह सौ पे ट्रेड कर रहा हो, आप क्या करेंगे? आप इन्वेस्टमेंट अपने पोर्टफोलियो में डालेंगे या आप सोचेंगे ओके ठीक है चार बार हो चुका है, एक बार मैं और देखता हूं कि क्या ये 1500 की तरफ जाता है या ऊपर जा रहा है, और अगर ये ऊपर जा रहा है 1500 की बजाय आने की बजाय 1650 की जगह 1660 चला गया, तो आपने ये डिसीजन लिया 1645-50 पे मैं नहीं ले रहा, एक परसेंट और इसको ऊपर जाने दो, 1665-70 आने दो, फिर मैं ले लूंगा, लेना तो मुझे है ही, मतलब पंद्रह सौ, सोलह सौ पचास पे लेने की बजाय पंद्रह रुपया ऊपर आप लेने जा रहे हो, मतलब जो पूरा मुनाफा होगा उससे एक परसेंट मुनाफा कम हो जाएगा। लेकिन होता क्या है कि ये ट्रेंड दोबारा फॉलो करता है और रिलायंस 1500 की तरफ चला जाता है। अब आप देखिए कि टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से आपने क्या किया, आपने एक परसेंट होने वाले मुनाफे को रिस्क पे लगा करके दस परसेंट नीचे खरीदा। तो अगर आप रिस्क रिवॉर्ड रेशियो समझते हो और उसको बैलेंस करना चाहते हो तो टेक्निकल एनालिसिस से इन्वेस्टर्स के लिए भी वो पॉसिबल है। ओके, तो ये आपको मैंने दूसरी बात बताई। तीसरी चीज़ जो आपको मैं बताना चाहूँगा कि हम बार-बार बात करते हैं बाई सेलर, बाइंग की, सेलिंग की, तो कुल मिला के क्या है, at the end of the day जब आप शेयर खरीद रहे होते हो कोई ना कोई बेच रहा होता है, और अगर हम इफिशिएंट मार्केट में बिलीव करें तो सबके पास हर तरीके का इंफॉर्मेशन है आज के डेट में। रिलायंस का क्या प्रॉफिट एंड लॉस है, मैनेजमेंट ने क्या डिसीजन लिया है, हर चीज़ लगभग लगभग सबको पता है। बात कर रहा हूँ मैं ऐसी कंपनियों की जो बहुत लिक्विड हैं, जो ऑपरेटर्स के द्वारा ड्रिवन नहीं है, मार्केट ड्रिवन है। इसीलिए मैंने रिलायंस का एग्जाम्पल लिया, सबसे बड़ी कंपनी है अपने देश की, शायद ही कोई ऑपरेटर इसको चलाता होगा या चला भी पाएगा, राइट। तो बट अगर 100-200 करोड़ की कंपनी है तो वहाँ पे तो मैं टेक्निकल एनालिसिस करने से आपको सीधे-सीधे रोकूंगा ही और बोलूँगा आप वहाँ पे बिल्कुल टेक्निकल एनालिसिस का यूज़ नहीं करें। उस छोटे से वॉल्यूम को कोई भी आदमी कहीं पे भी उस शेयर को ले जा सकता है और गिरा सकता है। लेकिन हर वो शेयर, हर वो इंस्ट्रूमेंट जिसमें बहुत वॉल्यूम है, बहुत सारे लोग आके ट्रेड कर रहे हैं और मार्केट का कलेक्टिव कॉन्साइंस जहां पे काम कर रहा है, कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग जहां पे काम कर रहा है, उनमें आप टेक्निकल एनालिसिस अगर लगाते हो तो आपको समझना ये है बस कि at any point of time कोई बेच रहा है, कोई खरीद रहा है, मगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर बाई करने आ गए तो उस स्पेसिफिक मोमेंट पे स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा। और अगर आपको ये भी पता चल जाए कि इस स्पेसिफिक मोमेंट पे, इस स्पेसिफिक टाइम पे, अब आपका टाइम फ्रेम कुछ भी हो सकता है। टेक्निकल एनालिसिस एक स्कैल्पर भी यूज कर सकता है जिसको बिल्कुल छोटे टाइम फ्रेम पे एक एक दो दो रुपया कमाना है, तो वो छोटा टाइम फ्रेम का चार्ट देखेगा। उसको दिखाने के लिए पहले मैं आपको इस स्क्रीन पे वापस लाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोगों को ट्रेडिंग व्यू अभी पता नहीं होगा, मगर इसके क्लासेस भी होंगे। मैं बेसिकली ट्रेडिंग व्यू को चुना हूं और ट्रेडिंग व्यू के ऊपर एक पूरा क्लास बनाने वाला हूं। अभी आप इसके डिटेल में मत जाएं, सिर्फ समझने की कोशिश करें। तो देखिए, यहाँ पे मैंने एक चार्ट लिया, ठीक है। ये चार्ट है H D F C bank का। अभी अभी इसमें मैं कोई चेंजेस नहीं कर रहा हूँ, बस इसको ऐसे छोड़ रहा हूँ। सिर्फ यहाँ से मैं टाइम फ्रेम चेंज करता हूँ। ये वन मंथ का चार्ट है, कैसा दिख रहा है। ये वन वीक का चार्ट है, ये कैसा दिख रहा है, चेंज हो गया। और थोड़ा नीचे देखते हैं, ये वन डे चार्ट है। मतलब पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये वन डे चार्ट मैं बोल रहा हूं, इसका मतलब ये जो मैंने आपको शुरू में बताया कि इसको कैंडल स्टिक बोलते हैं, ये एक कैंडल स्टिक इस एक दिन को डिनोट कर रहा है, इस चार्ट पे दर्शा रहा है उसे। जब एक मंथ था वो, तो एक महीने के प्राइस को एक कैंडल दिखा रहा था। कौन से प्राइस को, ये अभी आपको मैं बताने वाला हूं, मगर अभी तो मुझे सिर्फ आपको ये दिखाना है कि ये चार्ट दिखते कैसे हैं। तो एक महीने में ऐसा दिखता है, अगर एक वीक के ऊपर देखें तो ऐसा दिखेगा, और वन डे चार्ट ड्रॉ करें जहां पे एक कैंडल एक दिन को बताता है तो ऐसा दिखता है। और इसे अगर हम छोटा कर लें, 45 मिनट पे दिखाएं तो ऐसा दिखता है, और 30 मिनट पे कुछ ऐसा दिखेगा। आप इसको यहाँ से भी चेंज कर सकते हो, ऐसे सिर्फ आप 15 लिखोगे तो 15 मिनट आ जाएगा, ठीक है। कुछ भी, कोई शॉर्टकट नहीं है, बस मैंने टाइम लिखा और ये आ गया। अगर मैं एक लिखता हूँ तो ये एक मिनट आ गया। तो आप क्या देख रहे हैं, चार्ट हर अलग टाइम इंटरवल के लिए चेंज हो रहा है। उस स्पेसिफिक टाइम इंटरवल की एक बात करना चाहता हूं मैं आपसे। बात इतनी सी है कि एक दिन की बात अगर मैं करूं तो उस एक स्पेसिफिक डे पे अगर आपको ये भी पता हो कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बाई कर रहे हैं या सेल कर रहे हैं, तो भी कहीं ना कहीं आप एक डिसीजन लेने में आपको मदद तो हो ही सकती है कि ओके, जब बहुत सारे लोग, चूंकि और इसमें एक चीज़ हम कांस्टेंट मान के चल रहे हैं कि सबके पास सारी इंफॉर्मेशन है, और इस तरीके की कंपनीज में, रिलायंस जैसी कंपनी में मैक्सिमम लोगों को इफिशियंसी अपनी पता है स्टॉक मार्केट में डिसीजन लेने की। अब आप उस वेव पे कहीं ना कहीं राइड करना चाहते हो इन चार्ट्स के थ्रू, तो वहां पे आपको अगर एक दिन के टाइम फ्रेम में पता चल जाए कि ये जो टग ऑफ वॉर है, ये जो वॉर है, इस वॉर में बायर जीत रहा है या सेलर जीत रहा है। अगर बायर जीत रहा है, बहुत सारे बायर हैं, तो उस समय उस टाइम फ्रेम में स्टॉक प्राइस ऊपर जाएगा, सेलर जीत रहा है तो नीचे आएगा। अब छोटी सी बात है यहाँ पे कि आसान है ये समझना कि बायर ज़्यादा है तो बाई होगा और शेयर प्राइस ऊपर जाएगा, सेलर ज़्यादा है तो नीचे आएगा। सेलर कोई भी हो सकता है, शॉर्ट सेलर हो सकता है उस स्पेसिफिक टाइम फ्रेम में, या जो बायर है और प्रॉफिट बुक करना चाह रहा है वो भी हो सकता है। लेकिन at the end of the day अगर ये है रिप्रेजेंटेशन कहीं ना कहीं पे किसी चार्ट फॉर्म में, तो आपको डिसीजन मेकिंग में तो मदद मिलेगी, क्योंकि सिर्फ अगर आप नंबर्स देखेंगे तो उन नंबर्स को इस तरीके से प्लॉट करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, और जब इसे आप प्लॉट नहीं कर पाएंगे तो स्टैटिस्टिक्स यूज करके आप वहां पे भी डिसीजन ले सकते हैं। देखिए जो चार्ट पे आप यहाँ पे देख रहे हैं वो कुछ भी नहीं है, हिस्टोरिकल डेटा ही है। अगर आपका स्टैटिस्टिक्स अच्छा है तो आप स्टैटिस्टिक्स का भी सहारा लेकर के बहुत सारे इंडिकेटर बना सकते हैं जो आपको बताएगा कि बेस्ड ऑन हिस्टोरिकल डेटा यहाँ पे क्या डिसीजन लेना सही होगा, किस चीज़ की प्रोबेबिलिटी हाई बनती है। मगर जब बात हम करते हैं प्रोबेबिलिटी की, तो ये प्रोबेबिलिटी आती कहाँ से है? प्रोबेबिलिटी का हिंदी आ, आ, ओके, प्रोबेबिलिटी आती कहाँ है? प्रोबेबिलिटी का अभी मैं जस्ट हिंदी भूल गया हूँ, मगर मुझे पूरी उम्मीद है कि आप समझते होंगे। तो प्रोबेबिलिटी आती यहाँ से है कि हमने हिस्टोरिकली देखा, क्या देखा हमने हिस्टोरिकली मार्केट में एक चीज़ देखी कि भाई जब भी ऐसा कुछ होता है, इस तरीके का एक पैटर्न बनता है, तो मार्केट वहां से गिरती है, इंस्ट्रूमेंट वहां से गिरता है या चढ़ता है। ये पैटर्न हजारों बार देखा गया और उसे उठा करके एक टेक्निकल एनालिसिस की बुक में डाल दी गई। वैसे ये टेक्निकल एनालिसिस की बुक नहीं है, मगर टेक्निकल एनालिसिस के एक बुक में डाल दी गई। अब ये जो आखिरी बात मैं आपको बताने वाला हूं, इसके बाद सीधे कैंडल स्टिक पे जाऊंगा, वो ये बताने वाला हूं कि आपको वॉल्यूम का सिग्निफिकेंस समझ में आ गया, आपको सिग्निफिकेंस इस बात का भी समझ में आ गया कि प्राइस देखना होता है, आपको टाइम फ्रेम के साथ चार्ट बदल जाएगा और पैटर्न्स बदल जाएंगे, ये भी आपको समझ में आ गया। फिर बायर और सेलर का एक वॉर है जिसे आप ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में बेहतर दर्शा सकते हैं रैदर दैन आप इसको डेटा में दर्शाएं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई कि क्यों ज़रूरी है टेक्निकल एनालिसिस और किन लोगों को मदद कर सकती है टेक्निकल एनालिसिस। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे बिल्कुल मैसेज कर सकते हैं और पूछ सकते हैं कि और क्या सिग्निफिकेंस है। आपको अगर कुछ लगता है कि और भी एडेड एडवांटेज है टेक्निकल एनालिसिस का तो मुझे आप बता सकते हैं। लेकिन फिलहाल मुझे आपको बताने के लिए चार बातें थी, मगर आखिरी में एक एक्सेप्शन है, उसके बाद सीधे मैं कैंडल स्टिक पे जाऊंगा। एक्सेप्शन ये है कि जैसा मैंने आपको बताया कि प्रोबेबिलिटी हमें दिखी, क्योंकि हम लोगों ने हजार ऑब्जर्वेशन किए, फिर उसे उठा के एक बुक में डाल दिया। कभी हमने उसको टेक्निकल एनालिसिस का नाम दिया, कभी प्राइस एक्शन का नाम दिया, कभी दूसरी, दूसरे नाम भी दिए, और टेक्निकल एनालिसिस के अंदर और भी सब्जेक्ट हो गए जो इसके ब्रांचेज आप बोल सकते हो। लेकिन आप सबको एक बात समझनी होगी, मान के चलना होगा इस बात को कि ये बुक मार्केट को देख के लिखी हुई है। लेकिन एक सबसे बड़ी गलती जो हर कॉमन इन्वेस्टर और ट्रेडर शुरू-शुरू में कर देता है वो ये कि उसे ये लगता है कि अब ये बुक मार्केट चलाएगी। ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। मार्केट को देख के बुक लिखी गई हुई है और बुक कभी भी मार्केट को नहीं चलाएगी, मार्केट को गवर्न नहीं करेगी। तो हमेशा एक्सेप्शंस होंगे, एक्सेप्शंस होंगे। आपको अपना रिस्क रिवॉर्ड ठीक रखना है और अपने ट्रेड की विनिंग प्रोबेबिलिटी को बढ़ाना है। इमोशनल जो भी चीजें हैं उसे साइड में रख के, यही इकलौता तरीका है सक्सेसफुल ट्रेडर बनने का। आप चाहे वो ट्रेडिंग टेक्निकल एनालिसिस से स्टैंड अलोन करें, मतलब सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस को यूज करके करें, या इसे यूज करें ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज के साथ, या प्राइस एक्शन के साथ, या स्टैटिस्टिकल आर्बिट्राज जैसे जो दूसरे टूल्स हैं जिनके थ्रू आप सक्सेसफुल ट्रेडिंग कर सकते हो उसके साथ। तो कुल मिलाकर के ये कुछ ऐसा है कि एक कहावत है, बहुत छोटी सी कहावत है, ज्ञान जितना हो उतना कम है। और टेक्निकल एनालिसिस सालों से चला आ रहा है, दो बहुत पुराना सब्जेक्ट है, बहुत सारे चार्ट पैटर्न्स जो हैं वो बहुत पुराने हो चुके हैं। ये तब ऑब्जर्व किए गए थे जब इतना डेटा फ्लो नहीं था। आज के डेट में डेटा बहुत है, बहुत डेटा है, एफिशिएंसी ज़्यादा है मार्केट में, और कई बार, कई बार जो सिग्नल्स हम यहाँ पे जनरेट करते हैं वो सिग्नल्स बहुत ही फॉल्स सिग्नल्स होते हैं। इसीलिए इस कोर्स में, इन क्लासेस में मैं आपको सारे एंगल्स दिखाने वाला हूं टेक्निकल एनालिसिस के लिए, ताकि उन सारे फॉल्स सिग्नल्स को भी आप पकड़ सकें। सिर्फ बुक पे मत जाएं, सिर्फ आप ये मत सोचें कि मुझे वाइज बनना है, बुक पढ़ना है और इस कोर्स को ख़त्म करना है। नहीं, बुक पढ़ना या वीडियोस ख़त्म करना तो एक पार्ट ऑफ द प्रोसेस है। एंड रिजल्ट क्या है? एंड रिजल्ट है आपको सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है। तो उसके लिए आपको वाइज होने के साथ साथ स्मार्ट भी बनना पड़ेगा। खैर, अब आते हैं हम लोग इस चार्ट पे और समझते हैं कैंडल स्टिक के बारे में। तो अभी मैंने आपको बताया कि ये चार्ट है, ट्रेडिंग व्यू है। ट्रेडिंग व्यू देखिए सबसे क्लीन सिस्टम है आज के डेट में, जो मुझे लगता है। मैंने जितने भी अभी तक सॉफ्टवेयर यूज़ किए उनमें ट्रेडिंग व्यू सबसे अच्छा लगा। मैं यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू को अच्छी चीज़ है तो तारीफ़ करनी पड़ेगी, अदरवाइज़ मैं आपको कोई ये नहीं बता रहा हूँ कि आप इसका पेड वर्जन ले। फ्री वर्जन भी जो इसका है वो कमाल का है।
सारा डेटा है, कोई दुनिया का ऐसा प्रोडक्ट नहीं है जो ये लोग डिस्प्ले नहीं करते हैं, सब कुछ है इनके अंदर। तो चार्ट पैटर्न्स, डेटा, उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की बात कर रहे हैं हम लोग। सॉफ्टवेयर तो चाहिए था, तो ट्रेडिंग व्यू वो सॉफ्टवेयर है जो हम आगे आने वाले क्लासेस में देखेंगे। दूसरा, हम लोग देखेंगे एक खास चार्ट पैटर्न। बहुत सारे चार्ट पैटर्न्स होते हैं या चार्टिंग टाइप्स होते हैं, मगर मैं भी अभी उसमें आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आपका इंटरेस्ट पहले बने, आप समझें इसके पावर को, समझें इसके अंदर जो भी एक्सेप्शंस हैं उनको, और फिर थोड़ी सी बैक टेस्टिंग करें, प्रैक्टिस करें, क्योंकि एंड रिजल्ट तो एक ही है, आपको एक बेहतर ट्रेडर बनना है। कोर्स खत्म करना कभी भी एंड रिजल्ट नहीं हो सकता है। ये बहुत अनफॉर्चुनेट है हमारे एजुकेशन सिस्टम का कि हमें बनाया इस तरीके से गया है, दसवीं कर लो, क्यों खत्म करना है, तभी बारहवीं कर पाओगे, बारहवीं कर लो, इंजीनियरिंग कर लो, क्यों? क्योंकि खत्म करना है, डिग्री आएगी तभी नौकरी मिलेगी। एंड रिजल्ट हमेशा कहीं ना कहीं कोने में रह जाता है। हमारे कोर्स में, इस कोर्स में, इस टेक्निकल एनालिसिस के सीरीज में मैं चाहूंगा कि हमारा जो एंड रिजल्ट हो वो कोर्स को खत्म करना या वीडियोस खत्म करना या सारे चार्ट पैटर्न्स खत्म करना ना हो, सब कुछ कवर हुआ है या नहीं हुआ है। एंड रिजल्ट मैं बेटर ट्रेडर बन पाया हूं या नहीं, मैं सही डिसीजन ले सकता हूं कि नहीं, मैं एक स्पेसिफिक चार्ट पैटर्न भी ढंग से पढ़ सकता हूं और उसमें मास्टरी कर सकता हूं कि नहीं, मैं उसके सक्सेस की प्रोबेबिलिटी फाइंड कर सकता हूं कि नहीं। ये होना चाहिए हमारा end result, because never ending subject है, इवॉल्व होता रहेगा। मैं ये क्लास आज रिकॉर्ड कर रहा हूं, आप अगर मान के चलेंगे कि यही क्लास आपके बच्चों को भी काम आएगा तो नहीं काम आने वाला है, राइट। आपको खुद भी इवॉल्व होना पड़ेगा। तो मैं एक अप्रोच की तरफ आपको ले जा रहा हूं, उस प्रोसेस को बताना चाह रहा हूं जिससे आप एम्पावर्ड फील करेंगे, राइट। तो आज बहुत बेसिक सी चीज़ कैंडल स्टिक को समझते हैं। अब मान लीजिए मैंने आपको एक चीज़ बताई कि एक स्पेसिफिक टाइम फ्रेम में, यहाँ पे आके देखते हैं हम लोग, एक स्पेसिफिक टाइम फ्रेम में अगर मुझे ये देखना है कि बायर्स ज़्यादा थे या सेलर्स ज़्यादा थे, मतलब उस एक दिन के टाइम फ्रेम पे स्टॉक प्राइस ऊपर गया या नीचे आया, और अगर ऊपर गया तो मैं उसे ग्रीन में रिप्रेजेंट करना चाहूंगा, या मुझे पता होना चाहिए कि वो कैसे है। तो डेटा देख के एग्जैक्टली तो एक एक रो को देखना पड़ेगा हमें, राइट। एक एक्सेल शीट में हमने डेटा डाला, देखा ओपन इतने पे हुआ था, क्लोज इतने पे हुआ, अच्छा उस दिन ग्रीन है, उस दिन बायर जीत गए। अगले दिन खुला ऊपर, क्लोज हुआ नीचे, सेलर जीत गए। तो एक्सेल शीट में तो बड़ा मुश्किल है। यहाँ पे अगर मैं रेड ग्रीन रेड ग्रीन कर दूं तो हर वो दिन जब बायर्स आए, एक सौ रुपये पे चल रहा था, एक सौ पे खरीदा और एक सौ पाँच पे बेचा, आखिरी क्लोजिंग प्राइस उस दिन की एक सौ पाँच रही, और ऐसा हुआ तो उसे हम ग्रीन में रिप्रेजेंट कर दें। और स्टॉक खुला 105 पे लेकिन क्लोज हुआ 100 पे, मतलब नीचे हुआ, ज़्यादा सडनली बायर की जगह सेलर्स आ गए, बेच दिया स्टॉक को, वो नीचे आ गया, इसे हमने रेड से रिप्रेजेंट कर दिया। तो कितना आसान हो जाता है, राइट। ये देखिए, ये रेड ग्रीन और कुछ नहीं, यही है। आप इसके कलर ट्रेडिंग व्यू पे चेंज कर सकते हैं, मगर चूंकि ग्रीन और रेड ऊपर और नीचे की, मतलब green is profit, red is loss, you can say that, नीचे जाएगा तो लॉस ही होगा ना। तो क्योंकि हम बायर के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, हम लोग शॉर्ट सेलर्स के पर्सपेक्टिव से नहीं देख रहे हैं, वो नेचुरल इंस्टिंक्ट है हमारा कि हम बायर्स हैं स्टॉक के। ओके, तो रेड ग्रीन कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब मैं अगर आपको ये बोलूं कि स्टॉक है, आपको मुझे एक स्पेसिफिक दिन में हुआ ये कि एक स्टॉक था जो 100 रुपए पे खुला, 107 रुपए गया ऊपर तक, फिर नीचे आया कहां तक, 98 रुपीज तक। आप देख रहे हैं क्या हो रहा है, 100 रुपए पे खुला, 107 रुपए तक गया, 7% ऊपर तक, काफी वोलेटाइल स्टॉक है, एग्जाम्पल के लिए ले रहा हूं, 107 तक गया, वहां से 8 रुपए गिर करके 99 रुपए आ गया और 99 से जाकर के फिर ऊपर चढ़ा। आखिर पूरा दिन 9:15 बजे से लेके 3:15 तक मार्केट चलता है, 3:30 तक, तो उस दौरान क्या हुआ, 100 से 107, 107 से 99, 99 से 102 पे क्लोज हो गया। बस इतना सा एक इंफॉर्मेशन है जो मैंने आपको दिया एक दिन के बारे में। अब मुझे आपको ये बताना है कई दिनों के बारे में, 100 दिन के बारे में, 1000 दिन के बारे में। कैसे बताऊंगा मैं आपको, नहीं बता सकता, राइट। कहीं एक जगह पे दिखा सकता हूं, एक पूरा ग्रंथ लिखना पड़ेगा, नहीं लिखना पड़ेगा। ये देखिए, ये है आपका। अच्छा, इसका सिग्निफिकेंस है, आने वाले क्लासेस में आप देखेंगे कि ये जो स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन मैंने आपको कंफ्यूज करने के लिए बोला, कंफ्यूज नहीं कर रहा था, एक्चुअली मैं बता रहा था कि ऐसा तो होता ही है ना, स्टॉक खुलता है, ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाके बंद होता है। इस तरीके की वॉलेटिलिटी, मार्केट का दूसरा नाम वॉलेटिलिटी है, तो इस तरीके की वॉलेटिलिटी तो होती ही है। तो उस केस में हम कैसे दिखाएंगे इंफॉर्मेशन को, और मान लीजिए इस इंफॉर्मेशन का यूज करके कुछ दिखाने वाले, कुछ समझने वाले हैं हम लोग, तो कैसे दिखाएंगे उसे? तो देखिए ऐसे दिखा सकते हैं उसे हम। अगर रेड है तो हमने बताया ऊपर खुल के नीचे बंद हुआ, तो मैं इसको थोड़ा इधर साइड कर लेता हूं ताकि आपको दिखाने में मुझे आसानी हो। तो ये रेड कैंडल क्या है पता है आपको? ये रेड कैंडल वही है जहां पे ये खुला ऊपर, कहाँ खुला पता है आपको? ये देखिए 1590 रुपये पे खुला, और बंद कहाँ पे हुआ पता है? ये यहाँ पे बंद हुआ, नीचे बंद हुआ। तो ये जो मोटा वाला बार है पंद्रह सौ नवासी रुपये पैंसठ पैसे का, ये 15 मिनट चार्ट है, मैं इसको एक बार वन डे कर दूं। ये लीजिए, मैंने इसको वन डे कर दिया। अब थोड़ा समझने में, क्योंकि पूरे दिन में वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है तो आसानी होगी। तो पहले एक ग्रीन चार्ट ही देखते हैं हम लोग। ग्रीन चार्ट में क्या होगा? ग्रीन चार्ट मतलब खुला नीचे बंद हुआ ऊपर। तो पता है कहाँ खुला ये?
ये खुला पंद्रह सौ चौहत्तर रुपये पे। ये बंद कहाँ होगा? यहाँ पे बंद हुआ ऊपर में पंद्रह सौ अट्ठासी रुपये पचहत्तर पैसे पे ऊपर बंद हुआ, ये ग्रीन बन गया। अब ये जो पतली वाली डंडी है ये क्या बताता है? ये बताता है कि बंद तो जरूर हुआ पंद्रह सौ अट्ठासी रुपये में, लेकिन पूरे दिन में एक बार कभी ना कभी ये पंद्रह सौ बानवे तक भी गया था। और ये नीचे वाली डंडी बताती है कि भले ये खुला यहाँ पे और बंद यहाँ पे, लेकिन एक बार कभी ना कभी वो यहाँ पंद्रह सौ इकहत्तर रुपये पे भी आई थी। ये आपका ग्रीन कैंडल है, इसे आप बुलिश कैंडल स्टिक बोल सकते हैं। अगर मैं बात करूं इस रेड कैंडल की, तो इसको समझाने के लिए क्या, ये रेड है मतलब खुला ऊपर पंद्रह सौ छप्पन पे, बंद हुआ पंद्रह सौ बारह पे, लेकिन इसी बीच कभी ना कभी ये पूरे दिन में पंद्रह सौ पैंसठ तक भी गया था और नीचे पंद्रह सौ आठ रुपये पचहत्तर पैसे तक आया था। और इसे हम करेंगे बियरिश कैंडल। तो अभी सिर्फ मैंने आपको दो कैंडल्स बताए कि इस कैंडल का मतलब क्या है। इन कैंडल्स के बेस पे information, chart pattern, price action कुछ भी कर सकते हैं हम लोग। और इन चीज़ों को जो मैंने अभी आपको बताया, प्राइस एक्शन और चार्टिंग पैटर्न्स और बाकी सारी चीज़ें जो हम सीखेंगे वो दूसरे चार्ट टाइप्स के थ्रू भी कर सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोग इस पे फोकस करेंगे क्योंकि ये चार्ट टाइप सबसे इंफॉर्मेटरी है। एक छोटा सा कैंडल आपको देखिए चार पांच इंफॉर्मेशन देता है पूरे दिन का। तो इस ये रीज़न है कि हम लोग ये कैंडल स्टिक लेकर के चलेंगे और कैंडल स्टिक के बेसिस पे हम लोग सारे डिसीजन और चार्ट पैटर्न्स सीखेंगे। तो ट्रेडिंग व्यू और कैंडल स्टिक का एक छोटा सा ग्लिम्प्स दिया मैंने आपको, और साथ ही साथ आपको मैंने बताया कि टेक्निकल एनालिसिस क्यों जरूरी है, किन के लिए जरूरी है, इसका बेस क्या है, इसका बैकग्राउंड क्या है। और एक बात मैंने आपको बताई जो मैं यहाँ पे रिमाइंड कराना चाहूँगा, टेक्निकल एनालिसिस की बुक जरूर है जो बनी मार्केट से है, लेकिन ये बुक कभी भी मार्केट को नहीं चलाएगी, इसलिए आपको इवॉल्व होते रहना पड़ेगा। 60-70% टाइम आपकी स्ट्रैटेजी सही रहेगी, आ, लेकिन उसकी इफिशियंसी को आपको बढ़ाना होगा, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को अपने फेवर में करना होगा। As a trader, as a investor, दोनों को टेक्निकल एनालिसिस बैकअप प्लान की तरह दे सकता है, एक एक बैकअप प्लान की तरह दे सकता है। और जहां पे पहले वो फंडामेंटल एनालिसिस कर लें और फिर टेक्निकल करने आए, या ट्रेडर्स किसी और ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी पे काम करते हैं और उसके साथ साथ टेक्निकल एनालिसिस का बैकअप लेके आए, या इस कोर्स में तो हम लोग स्टैंड अलोन भी टेक्निकल एनालिसिस को यूज करके ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो और साइकोलॉजी को कैसे अपने फेवर में करके ये सीखने वाले हैं। ये एंड ऑब्जेक्टिव होने वाला है। साथ ही साथ एंड ऑब्जेक्टिव ये भी होगा कि पेपर ट्रेडिंग करना कैसे सीखें, मतलब मार्केट में घुसने से पहले खुद को टेस्ट कैसे करें। वेल, इतना ही पहले क्लास में मैं कवर करना चाहूंगा।